नमस्ते दोस्तों मैं मुर्य वर्शा आपके अपने यूटुब चानल पर स्वागत करती हूँ आज हम डॉक्टर रमनीका गुपता द्वारा लिखित उनकी आतपकता का दूसरा खंड आप हुद्री इस पर चर्चा करने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं रमनीका गुपता की आतपकता का दूसरा खंड जिसका नाम है आप हुद्री पहला खंड हमने देख लिया है आप हुद्री के पहले हाथ से अब दूसरा खंड आज हम देखेंगे जिसका शिर्शक है आप हुद्री आफुद्री यह शब्द जैसे पंजाबी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है स्वेच्छा चार स्वेच्छा चार होता है अर्था मुक्त रूप से जो आच्रन करने वाली या मुक्त रूप से जीने वाली जिसको आफुद्री कहा जाता है जो किसी के बंदन में पढ़ना नहीं चाहती या बंदन में न पढ़ने की जो स्थिती है उसको आपुदरी कहा जाता है रम्नीका गुपता ने स्वयम अपनी आत्मकता का जो पहला खंड हाथ से में इस शब्द का आर्थ दिया हुआ है आपुदरी का जो पंजाबी भाषा का शब्द है और जो किसी के बहकाव में या किसी के बंधोनों में न रहने की जो स्थिती है उसको आपुदरी कहा जाता है अर्था पश्ट है कि जो स्वयम की निर्ने स्वयम लेती है अपने आपको पहचाने की हिम्मत रखती है वह आप हुद्री है लिखिका ने रमनिका फाउंडेशन के एक ब्लॉग पर इस शब्द का आर्थ आप हुद्री दिया हुआ है चाहे तो आप उसको पढ़ सकते हैं कि मेरे निजर में केवल सोतंत्र होना काफी नहीं है मुक्ति की मोहम के लिए सोतंत्र होना काफी नहीं है उसके आगे चलकर हमें अपने लक्ष को निर्दिष्ट करना पड़ता है आंदोलन का लक्ष केवल औरोतों का वर्चे स्वस्तापीत करना नहीं है उसे मुक्त करना वो अपने इच्छानुसार अपने निरने स्वयम ले सके, अपने इच्छानुसार मुक्ताचरन कर सके और उसका साहस जुटा सके उसमें वह निरने लेने की शमता ही ने, बलकि अपने ले गए निरने पर जो आने वाले समय में परिनाम है उस परीनाम को भोगने की हिम्मत भी उसमें आनी चायिए यह भी वह कहती, मतलब एक तरह से होसला हिम्मत भी होना चाहिए एक स्वेच्छाचारी और ऐसी सक्षम आवरत हो सकती है क्योंकि इंकार करने की जो खिम जो उठा सकती है और जो स्विकार करने का साहस रख सकती है स्विकार करना या नहीं करना उसने स्वयम पर छोड़ देना चाहिए लेकिकाने स्वेचाचारी स्त्री के बारे में कुछ तथे भी उस ब्लॉक पर लिखे हुए है जो तथे इस तरह है कि स्वेचाचारी और मुक्तस्त्री कभी कायर नहीं होती गुलामी वह सहन नहीं करती जीवन के जो खुबसुरत पल है उसको वह अनभो करती है उससे रूबरू होती है स्वयम की पहचान उसकी होती है वह है आपुद्री अब स्वेच्छाचारी मतलब आफुद्री इस शब्द का अगर सीधा साधा अर्थ देखा जाए तो वह अपने इच्छा से जो आचरन करे वह आफुद्री है यह शब्द स्त्रीलिंगी है क्योंकि स्त्रीलिंगी होने के कारण खास कर यह जो शब्द है स्त्रीयों के लिए उपयोग में आता है और इसका आर्थ वेभिचारी, आवारा, बद्वाश स्त्रीयों के लिए होता है अब हम ये लेंगे कि जादातर ये प्रयोग स्त्रियों के लिए हुआ है इसलिए लेखी का नहीं आत्मकत्था का शिवशक दिया हुआ है अब ये शब्द वर्तमान में जैसे रूड हो गया है स्वेचाचारी का आर्थ उनी स्त्रियों के लिए प्रयोग में होता है जो बंधन तोड़ती है, रिती रिवास तोड़ती है किसी के गुलामी में वह जीना पसंद नहीं करती अब इस शब्द का आर्थ यह भी निकलता है कि स्त्री के जिस रुप का वर्नन इस शब्द में किया गया है जो स्त्री वेभिचारी होती है या स्वेचाचारी उसे कहा जाता है लेकिन तसलीमा नस्रीन ने एक जगह पर इस स्वेचाचारी शब्द का आर्थ बताया फवा है वह केती है कि स्वेचाचारी मतलब उसका आर्थ है कि जिस किसी के साथ सोना मतलब स्वेचाचारी नहीं है वह और स्वेचाचारी कहला सकती है जो इच्छा न होने पर किसी मर्द के साथ न सोये और उसको इनकार कर दे अब यहां यहार्थ स्पष्ट होता है कि इच्छा से वह ना भी कर सकती है या उसे ना करने आना चाहिए तभी वह स्वेच्छाचारी है अब निर्ने लेने का उसको स्वयम अधिकार है तरह तरह के जैसे अपने स्तिरीत्व पर जो बंधन है उस बंधनों को तोंडे की हिम्मत भी उसके पास होनी चाहिए और निर्ने लेने की क्षमता भी होनी चाहिए वह अपने मर्जी से जीने की आदी होनी चाहिए अपने मर्जी से सम्मंदस तापित कर सकती है अपने इच्छानुसार, कारियर, राजनिती में प्रवेश करती है यह एक रमनिका गुपता की आप हुद्री की कथा है अर्थाद एक स्त्री का स्वतंत्र जीवन किस तरह होता है वह जीवन हम इस आत्मकथा में पढ़ते हैं अब यह जो आत्मकथा का जो शिर्शक है आत्मकथा पढ़ने के बाद हमें बहुत सटीक लगता है क्योंकि लिखिकाने वह जीवन जिया है उन्होंने स्वयम भोगा हुआ है आप हुद्री रमनिका गुपता की आत्मकथा का दूसरा खंड है हम जानते हैं इस खंड का प्रकाशन 2014 में पहली बार चार किष्टों में हुआ था पुस्तक रूप में नहीं पहली किष्ट 15 जुला ही 2014 में स्त्री काल स्त्री का समय और सच के ब्लोक पर हुआ था वहाँ पर रमनिका गुपता ने अपनी सिग्र प्रकाशित होने वाली आत्मकथा जो आप हुद्री के अंश किष्टों में प्रकाशित किये थे रमनिका जी ने अपने इस महतवपूर्ण घटनाओं को जो अनुभोव को वहाँ पर साजा किया था और लेखी का कि यह जो घटनाओं है ट्रेड इनुएन की सक्रिता से लेकर जो विधान परिशद या बिहार विधान परिशद की सदश्य होने तक की उसकी जो भुमीका है और जैसे गैंक्स आफ वासेपूर या कोईला नगरी की राजनिती इसके संबन्द में जो घटनाओं है उन्होंने उस जगन पर प्रकाशित किये थे और आने वाले नए पेडियों को राष्टिय राजनिती या धनबात से लेकर राज्य और राष्टिय राजनिती के गैंक्स्टर विजात्स का वर्नन भी उन्होंने वहाँ पर लिखा हो आता अब जो स्त्री जिन पगडंडियों पर चलने के लिए आधी बन जाती है चलने के लिए वह स्वयम उस नून संगर्षों से गुजरती है अपमान सहे लेती है पुरुष वासनाओं को जहेल लेती है और आधी तूफान या गालिया अपमान संगर्ष यह सब हमें इस आत्मक पढ़ते रहते हैं अब यहां पर 60 और 70 के दशिक में राजनीती के गलियारियों में आज भी शाहिद बहुत बदले नहीं है इस आत्मकथा पर जो हम उनकी कमजोरियों को अपनी ताकत बनाने लेने की जो लेखिका की कहारी है वो पढ़ते हैं यहां जीवनकथा एक स्त्री की उत्पिडित कता ही नहीं हर घटनाओं का हर सामाजिक स्तितियों का वर्नन भी इसमें है यहां हर घटना अनिवारियता नहीं है लेकिन इस आत्मकथा में कुछ प्रसंग जो है आउटलूक के लिए रमनिका गुपता जी ने सक्षातकार में पहले से बता दिये थे अब इ प्रकाशित हो गई इनकी यहां आत्मकथा तिन तो गोपनिय विश्यों को लेकर खूल फेस्बुक पर पोस्ट पड़ी थी वहां पर वर्तमान अर्मनिका गुपता जी के फांडेशन के पेज पर ही शायद मैंने यह पड़ा था जिस पर वर्तमान पत्र की कटिंग चपवा गोपनिय विश्यों को तोड़ती है जो आदमी या मनुष्य बूलने के लिए पहले ही हिच किचाता है और जैसे त्रीका शरीर उसकी पहिचान होती है हम सब जानते हैं और उसी शरीर के साथ जुड़ी हुई उसकी इज़त है और ऐसा हमारे भारतिय संस्कृति में कहा जात है किन्तु वही शरीर कितनी ही बार अगर कई लोगों के साथ संबंद याने शारीरिक संबंद बना चुका है तो हमारा समाज उसको अलग नजर से देखेगा उसे घुरुना का पात्र ठहराएगा और तरह तरह के लांचन उसे लगाएगा जैसे कुल्टा, कलंकनी, आदी शब्दों से उसको पुरुस्कृत किया गया है, वैसे लेखिका की आत्मकता खुल कर स्त्री के गोपनिये बातों को खोलती है और हमारे सामने या समाज के सामने लाने का प्रयास करती है, वैसे लेखिका की आत्मकता अत्यंत साहस और निर्भीक रूप में प्रस्तुत की ग हुआ है हम जब आत्मकता पड़ते हैं तो इसमें सच में हमें लगता है कि यह बहुत जिद्धी है और यह एक ऐसी लड़की की कहानी है जो बच्पन से अपने मर्जी से जीना चाहती है अपने मर्जी से खेलना चाहती है यह एक ऐसी लड़की की कहानी है जो अपने पर किसी क का दबाव किसी का वर्चयस वो पसंद नहीं करती वह मुक्त गगन में स्ऩव वूर्णना चाहती है स्वतंत्र रूप से जीना चाहती है वह जो अपने मर्जी से अपने निरने स्वयम लेना चाहती है और मर्जी सीवह जीने की अधिकारी है उसे रोक टोक बिल्कुल पसंद नहीं है लड़का लड़की में भेद करना भी उसे पसंद नहीं है वो स्वयम इस तरह का भेद भी नहीं करती वो अपने मर्जी से कारी करती है मानो उसका जनम ही स्वतंत्र अस्तित्व स्वतंत्र पहेचान स्वतंत्र कारी करने केले बना हुआ है ऐसा ही लेखिका का आचरन हम इस आत्मकथा में पढ़ते हैं उनका जो आचरन है उनका जो जीवन है उनका जो व्यवार है बच्पन से ऐसे रहे हैं और पाठक वर्ग जब इस आत्मकथा को पढ़ने लग जाता है तब उसके दिमाग में कई हजारों प्रश उपस्तित हो रहे थे एक वेचारिक दृष्टी से यह आत्मकता प्रोड मानी जाती है क्योंकि यह उस प्रोड व्यक्ति के लायक ही पढ़ने के लिए आत्मकता है और सही तरीका वही है कि जो प्रोड व्यक्ति ही इस आत्मकता को पढ़े और सही दृष्टी से उसको समझे औ और क्योंकि यह हैं जो पुराने और सामन्तवादी सोच से घेरे हुए विक्ति होते हैं जो लोग इस आत्मकता को एक अलग नजर से देखेंगे एक स्त्री अपनी जिन्देगी जीने के लिए किस तरह संगर्श करती हैं अपने मर्जे के मार्ग चुबनती हैं जो कि बहुत बड़ा विद्रोही कदम हैं हम अपने मर्जे से बाहर घूमने भी नहीं जा सकते और एक स्त्री का बंदिश्त दायरा पित्र सत्तात्मक व्यवस् आज हम खुल्याम से स्त्री पुरुषों में भेद करना कम कर रहे हैं मैं पूरी तरह कम किया ऐसा नहीं बोलूँगी समान है ऐसा नहीं बोलूँगी लेकिन कम हो गया है लेकिन ये ततकाली निस्तिती है जब भारत आजाद नहीं हुआ था आजात होने के कुछ सालों बात की ये घटनाये हैं और यह एक विद्रोही कदम उठाना ऐसा कदम उठाना सर्वर सामाने एक सामनती परिवार की लड़की के लिए बहुत बड़ा कदम था या चुनोती भरा काम था अब लेखी काने आत्मकता में एक जगह पर कहा हुआ है कि आउरत की नियती हार मानकर घर में बैठना ही नहीं है गिर कर फिर उटना और हमेशा संगर्शरत रहना यही उसकी नियती है संबंदों की गिरावट अगर देखनी है तो यह आत्मकता पढ़नी आवशक लगती है पढ़ते समय हर यक प्रसंग हर यक पंक्ति गहरी सोच और कश्मकश को लेकर हमें डाल देदी है वसे हमारे जैसे आमस्त्रियों के लिए यह जो आत्मकता है घर के आलावा जो हमने बहारी दुनिया ही नहीं देखी और ऐसे स्त्रियों के लिए ये आत्मकत्ता एकिन करने लायक तो नहीं है आत्मकत्ता पढ़ली तो हमारे जैसे स्त्रियों को लगेगा कि यह इस आत्मकत्ता की घटना उपर एकिन करना मुश्किल है क्योंकि ऐसा भी होता है क्या यह प्रशन हमारे सामने उपस्तित होता है क्योंकि ऐसे सवाल खड़े हो सकते हैं जैसे एक पुरुष के अलावा कई पुरुषों के साथ या अन्य पुरुषों के साथ शारिरिक संबंद बनाना जैसे आम बात है और अपने पती को छोड़ कर कही अकेले बाहर रहना एक सर्वसाधारन स्त्री के लिए आम नहीं है और ये एक बात यहां महतुपूर्ण है और हाइलाइट करने जैसी है और सर्वसाधारन स्त्री कभी ऐसा सोच भी नहीं सकती पढ़ रही है तो जैसे शरीर पर रोंग्टे खड़े हो जाते हैं ऐसी खटनाई हमें इसमें पढ़ने को मिलती हैं बाहर की दुनिया कैसी होती है स्त्री को पता ही नहीं है और उस स्त्री ने अगर या आत्मकथा पढ़ी तो शायद उस स्त्री के लिए इस पर एकीन करना मु अंद्रवत जो बेदी पेशावर में थे और वे उसी बिग्रेडेर के तहट काम कर रहे थे जिनकी बेटी से उनका प्रेम पसंग चल रहा था अब यह बात आज के मैं यह बात आप लोगों को मेरे शब्दों में नहीं बोल रही हूं उनकी आत्मकता कि जैसे के वैसे यह श सानी से एकीन कर ले और यह एकीन कर ही पाते हैं आज के जमाने लेकिन उस जमानी की यह बात है जब स्रीयों को पर्दों में रखा जाता था स्री को उतना खुल कर पढ़ना लिखना यह खुले आम नहीं चलता था अर्थात 1944 या 45 के बीच की अगटना होगी पोराणी कथाओ में हमने ऐसा सुना है आत्मकता में एक जगव पर ऐसा रमनिका गुपता जी ने लिखा हुआ है कि ब्रम्भा ने अपनी बेटी सरस्वती से शादी की थी इस पर हमारे जैसे आज की जमाने के लोग विश्वास नहीं करेंगे लेकिन हमारे समाज में पिता-पुत्री का रि ना उसके इस चरित्र पर हुआ होगा और गहरा प्रभाव पड़ा होगा ऐसा हम इस आत्मकता से समझ सकते हैं आत्मकता में जो बाते निर्भिक रोप से लिखी है इस बात को असत्य भी नहीं कहा जा सकता क्योंकि आत्मकता सत्य पर आधरित होती है क्योंकि लेखक का अपन अपना नेजी ये जीवन है, अपना नेजी विचार है तो हम उसको एक तरज से दुधकार भी ने सकते, नकार भी ने सकते, लेकिन जैसा सहास किसी भी स्तरी ने तो क्या किसी भी पुरुष ने नहीं किया होगा, तत्कालियन समय में जैसे यूँ कहूं कि आज भी समाज में इस तरह के सम्मध बनते और बिगड़ते होंगे लेकिन आज इसका परिनाम विपरीद भी हो सकता है क्योंकि हमारे देश में रोटी से जादा हमें इज़त प्यारी होती है और शान प्यारी होती है और शान की फिक्र होती है वही इज़त स्त्री के रोप में आज भी समाज में देश में विद्धिमान है स्त्री ही घर, परिवार, समाज की इज़त, शान और मान होती है वह इस तरी आज खुल कर अपनी हिसाब से जीने लगी है तो समाज उसे जीने नहीं देता और अलग-अलग माध्यमों से उसे प्रताडित किया जाता है, लांचन लगाये जाते हैं, वही समाज के सामने आत्मकथा के माध्यम से हमें पढ़ने को मिलता है यह सगे सम्मंदी यास-पास के लोग उसे गलत नजर से देखते हैं, विद्रो की भावना से देखने का जैसे कारन बनते हैं, लेकिकाने बिना किसी भय, बिना किसी डर के अपने आत्मकथा में अपनी भावनाओं को, अपने विद्रोही भावनाओं को व्यक्त किया है अब यहाँ अपने नजर में जिसे हम प्यार कहते हैं, महोबत कहते हैं, किसी दूसरे के नजर में वही अनेतिक संबंद या वेभीचार हो सकता है ऐसे वेभीचार या प्रेम संबंदो का राज रमनीका ने समाज के सामने आत्मकथा में चित्रित किया है अब यह विभिचार या उन्होंने जो कारे किये समाज के नजर में वो आफूदरी थी लेकिन खुद की नजर में वो आफूदरी नहीं थी आज यह ऐसी यह पहली आत्मकता है है जो प्रेमुस संबंदों के बारे में खुल कर लिखती है जिन भागों पर बोलने के रहे स्त्रिया हिच की चाती है उसी भागों पर लेकिका ने खुल कर लिखा हुआ है और वो समाज के सामने चित्रित किया है एक खास बात है कि आत्मकता यह एक स्त्री के हैं हम सब जानते हैं इस आत्मकथा के द्वारा लेखीका ने पुरुष सत्ताक या पित्र सत्ताक समाज के एके करके सारे परदे उठाए है या कपड़े उतारे है आत्मकथा ये घटित जीवन की कथा है, हम जानते हैं इस कारण हमें इस आत्मकथा को स्विकार करना पड़ेगा और सत्य पर आधारित नहीं है, ऐसा नहीं कह सकते वैसे ही लेखीका ने असल जीवन में पुरुष सत्तक सामनती विचारों वाले लोगों का परदापाश इस आत्मकता में किया है यह एक चुनोती भरा काम था, यह आसान नहीं था, जिसे लेखीका ने आत्मकता में वरनित किया है वह एक आसान काम नहीं था, देहिक शोशन या शारीरिक शोशन के कारण वह विद्रूही बनी और उनके पारिवारिक या परंपराओं का मान मर्यादों का उन्होंने विरोध किया और उसके खिलाब या उन बंधुनों के खिलाब गुरुना, गलानी और गुस्सा इनके मन में भरा हुआ था परमपराओ और रुढ़िवादी मुल्यों का इन्होंने अधपतन किया हुआ है उनको खारिज किया हुआ है ऐसा कह सकते हैं और उन्हें तोड़ने पर आमदा ये लेखी का रही है मर्यादाओ का नकाब उलटने का काम और उसके लिए कटी बद्ध जो लेखी का है वह है रमनी का गुपता जी आत्मकथा में एक साहस, संगर्शी, जिद्धी और बहुती बहादूर लड़की की कथा चित्रित हुई है लेखी का है कि बालमन से उसके ततकालीन परिवेश वातावरन का प्रभावस पर रहा है बच्च्पन से लेकर उनकी मृत्ती तक की 80 उम्र होने तक 84 साल तक उन्होंने अपने अनभों के आधारपन किन-किन परिष्टितियों का सामना उनको करना पड़ा या जेलना पड़ा उसका वरनन उन्होंने आत्मकथा में किया हुआ है अब इसका विस्तार से वरनन हम जब आत्मकथा में पढ़ते हैं तब हमें लगता है कि यहाँ पर बाल सुवद भावनाये भी है देहिक शोशन भी है, मानसिक शोशन भी है, समाच की प्रताडना है, पारिवारिक प्रताडना है और जिस वज़े से दिन के उजाले में वहां अंधेरी रात और साप बनकर डसने वाले नाक का वरनन करती है उसके कारण उसके मन में घ्रना और नफरत पैदा होती है और उसी विभार के कारण सामनती परिवार की बेटी होने के कारण इज़त न चली जाएं, इस कारण वो चुप रहती है, माता-पिता के विभार के कारण वो भीतर ही भीतर सब कुछ से लेती है, लेकिन उनको बताती नहीं है, डर उसके मन में बेट गया था, मार पड़ सकती ह इस कारण वो डरती है वेवार के कारण उसके भीतर इतना डर बेठा वह भीतर इतना कुछ जहलती है सहन करती है लेकिन वह माता पिता को कभी कुछ बोलती नहीं है बड़ी ही बहादूर लड़की थी लेकिका कि आज के लड़कियों को यह एक प्रेरना देने लाइक संदेश देने लाइक उनका ये काम है वर्तमान में हम बहुत सी लड़कियों को बहुत सी स्रीयों को उनका योन शिशन या बलातकार होने के बाद आत्मत्या करते हुए हम देखते हैं आत्मत्या करते हुए हम जैसे पढ़ते हैं कहीं पर तो आपने आपको जैसे दोशी मानकर स्वयम क वो सजा जो लड़किया या स्थिया देती है उसके लिए ये प्रेनादा एक काम है उनके लिए लेखिका कहती है कि मैंने जो देखा मैंने जो भोगा मैंने कभी अपने आपको दोशी नहीं माना और किन्तु यहा एक बात स्पष्ट करनी है मुझे कि आत्मकथा में लेखिका अपने आपको कभी भी कमजोर न समझने की बात कई है वो सभी स्त्रियों के लिए प्रेना देने की काम करती है उस व्यक्ति के कारणिया जिसने हम पर अन्या किया जिसने हमारा शोशन किया उस व्यक्ति के कारण हम अपने आपको स्वयं को क्यों दोशी माने और हम अपना नु है कि वो बाहरी और भीतरी ऐसे दो लड़कियों का उसका जीवन रहा है बाहरीक और अंतरग या भीतरीक बुरी लड़की और अच्छी लड़की अंदर से बहुत वो अच्छी है लेकिन समाज के लिए वो बहुत बुरी है और ताकतवर शक्तिशाली उसकी भीतरी लड़की ह खितने भी अन्याय, किटने भी शोषन, कितना भी जुल्म उस पर हुआ हो, वहाँ डगमगाती नहीं है, उसके साथ कोई नहीं है, वह सिर्प अकिली है, भीतर से अकिली है, और हर मुसीबत का सामना करने कि उसमें हिम्मत है और वह जो देखती है अनुभो करती है इसका प्रभावी उसके चरित्र पर पड़ा हुआ हमें दिखाई देता है लेखी का जैसे बड़ी होती है वैसे वैसे उसके परिवार, समाज, मास्टर या घर में नोकर चाकर इनके साथ उसका जो विद्रहो करना शुरू हो जाता है अपने मर्जी से वह जीने लगती है वैभाईक जीवन, बच्चों का लालन, पालन या भरन पोशन वह अपने मर्जी से करती है और कितने ही बार अपने अस्तित वक के लिए लड़ती है नत्य और नटी बनने का उसका बहुत शोग था कितने ही बार प्रयास करने के बाद वो हिरोणिन नहीं बन सकी इसका उससे बहुत खेद रहा है वो समाच कारिय में आपने आपको जोग देती है जिसके लिए वो राजनेती में भी प्रवेश करती है यह है एक प्रोड आत्मकता है और जैसे मैंने कहा कि कम उम्र के अगर पाठक इस आत्मकता को पढ़ेंगे तो उत्तेजित हुए विगर नहीं रहेगे क्योंकि शारीरिक संबंदों के बारे में पढ़ने के बाद किसी का भी मन उन संभंधों के बारे में सोचने के लिए मजबूर हो सकता है उनके मश्तिक्ष पर योड संभंध को लेकर गहरा आसर भी हो सकता है जिसके दिमाग में विचारों का तुफान जैसे उमड सकता है और जो बिल्कुल प्यक्ति के लिए एक सौभाविक है किन्तु आत्मकथा में ये नया है निका गुपता के ही शब्दों में आपको कहूँ तो वो कहती है कि पापा जी पर अनिक औरते फिदा थी वे कुष्णों के भी कुष्ण थे मैं भी उसकी प्रिक्षदर्शी थी और इन सभी प्रसंगों की कोई सलवार संभालती कोई गाल कोई मुस्कुराती कोई ब्लाउच के बटन लगाती और जैसे कहा कि पापा जी के कमरे से ये निकला कर दी थी और बाहर आने के बाद किसी भी स्तरी ने आखे नहीं पोची ऐसा इन्होंने कहा हुआ है मतलब शायद बच्पन में एक बच्चे होने के कारण उनको लगता था कि पापा जी इनके डॉक्तर होने के गारण ऑपरेशन कर रहे हो गए या कुछ दवादारू कर रहे होंगे लेकिन जैसे जैसे वह बड़ी होती गई उनको समझ में आ गया कि असल में वह क्या था एक बच्पन की ना समझी रमना की ये कथा बाद में जब बड़ी हो जाती ह तो उसके मन मश्तिक्ष पर कैसा असर कर जाती है यह हमें समझना पड़ेगा आत्मकता में जो लड़की आई हुई है वह एक अत्यनत तरकशिल है उसका सुभाव विद्रोई है स्वयम का अपना रिवाद चलाती है पुरानी बाते नहीं मानती यह एक स्त्री चालाग भी है बुद्धिमान भी है और किसी का हुक्मों से पसंद नहीं है वह आफना फैसला खुद सुनाती है वह नितांत अकेली है और आरोपों और लांचुनों से जैसे घिरी हुई है सभी गोपिनेता के जो नियम होते हैं सब के नियम यहाँ पर वो तोड़ दिती है इस करन हमें इ कinsi फेर और रुपों का उसके पता चलता है और वहाँ पर एक बुरी लड़की और जो बड़ो का बड़े बुज़ूर्ग का मान सनमान नहीं करती कहना नहीं मानती और बुद्ध भी है बच्छकल भी है बहस करती रहती है अगर जो बुद्धु है और भीतरी जो रमना है व हमेशा जो उर्जावान रहती है नकारात्मक्ता उसके भीतर छूती भी नहीं है सामन्ती परिवार के प्रेम परसंगों को लेकर उनने लिखा हुआ है जिसमें बाहर से प्रतिश्टा का दिखावा करने वाले जो लोग भीतर से कैसे खोकले रहते हैं कितने रिष्टे द्वार उनके प्रेम पसंग कर चलते रहते हैं इसका असर बच्चों पर यह घर परिवार के छोड़ी चोड़ी जो बच्चे उन पर कैसा होता है और यह जो असर है रमनीका भुपता पर जो विरासत से उनको मिला हुआ है परंपरा है और बच्पन में बच्चों पर यह उन योदारा इसके सा कारण ही आये हुए हैं और नोकर उनके घर का इता जो रामू लेखिगा का बच्पन में उसने जो योन शोशन किया था और बड़े-बड़े जो परिवार वाली घर वाली जो लोग उते हैं अपने नोकरों के भरसे पर बच्चों को छोड़ देते हैं और ये छोड़ना कोई आम बात में है लेकिन इसका फाइदा लोग कैसे उठा लेते हैं और बच्चों का योन शोशन करते हैं ये हम इस आत्मकता में पढ़ते हैं हम इस आत्मकता के बारे में इतना कहेंगे कि इस आत्मकता में आज तक के स्त्रीविशक जितनी भी बाते हैं ग लेकिगा के पास नहीं थी वह तिन्त खुले रूप से सब भी हमारे सामने प्रस्तुत करती है आप हुदरी इस आत्मकथा के दूसरे खंड में उन्होंने विस्तार से ये चर्चा की हुई है और साथ ही उन्होंने ये कहा था कि उनके आत्मकथा के और दो भाग आने वाले थे लेकिन इसके पहले ही उनका निधन हो जाता है उनके मृत्ति हो जाते है शायद उन्होंने इसकी पांडोली भी लिखी होगी ये उनके सगे सम्मंदी या उनके सम्मंदित साहितिकार मित्रमंडली यही जान सकते हैं मैं तो स्रिप शायद कह सकती हूँ रमनिका गुपता ने उन्हें तब कहा था और चोते खंड में दिली आने पर जो सहितिकारों के साथ चर्चा या अनभू आये थे और परिवार से कटे रहने के बाद जिस तरह उन्हों उन्होंने संगर्ष किया या जो D-class के मजदूर है किसान साती है उनके लिए उनके घर के लिए या उनके घर ज जीवन को पढ़ने के बाद अभी तो लेकीका हमारे साथ जीवित नहीं है लेकिन फिर भी हम इनकी आत्मकथाओं से उनको जीवित रूप से प्राप्त कर सकते हैं लेकीका का जीवन पर आधारित यह दूसरा खंड यहां पर समावत हो जाता है अब इस आत्मकथा के दूसरे खंड की कुछ निश्कर्श बन पड़ते हैं लेखिका का परंप्राओं के खिलाफ विद्रोह करना सामंती परिवार का चित्रन इस आत्मकता में आया है स्त्री चरित्रों के माद्यम से तत्काली स्त्री जिवन की त्रासदी का वर्नन लेखिकानिके है जिसमें उनकी मा है मौस मामिश कुंतला है भावी है इसका चित्रन है योन शोषन का चित्रन जग़ा जग़ा पर हमें आत्मकता में मिλता है जिसमें योन शोषन बच्पन में नोकर और मास्टर पूरम चंद के शोन क्लोक्स अउपभूगतावाद की ऑधरना मिस आत्मकता से स्पष्ट होती है स्त्रियों के प्रती दुरुष्ट कोन जो हीन था जिसका चितरन इस आत्मकथा में आए इसाई बंगाली स्त्रियों के कथा द्वारा हम देख सकते हैं स्त्री जीवन संगर्ष का चितरन जिसमें शारिरिक है, पारिवारिक है, मानसिक है, आत्मिक है, विद्रोही रूप का चितरन हमें देखने को मिलता है, जो आजादी के दिनों का संगर्ष भी इसमें है, आत्मकथा में काफी स्त्रीयों पर बाते हमें देखने को ये पढ़ने को मिलती हैं लेके कानी अपने जीवन को मनो विशले शनात्मक दृष्टी से लिखा हुआ है उक्त जैसे मैंने निश्कर्ष बताये हुए है आपको इसके आलाव भी संबंदों की गिरावट है शारिश उस्ट्रेशन है सामनत्वारी विचार धारा है और कोईला खदाने अगर हम एक जैसे होकार आत्मक बाते या पॉजिटिव फिलिंग्स जो होती है या पॉजिटिंग विचार हम इस आत्मक अगर लिए तो एक स्त्री ने आज बोलना शुरू कर दिया है तो इस त्रीक को हमें पढ़ना भी ज़रूरी है तो यह जो रवनिका वुपता की आत्मक अथा की दूसरा खंडल आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताईएगा और जल्द मिलेंगे हम एक नए वीडियो में एक नए विशे के साथ तब तक के लिए ह हम यहाँ पर रुखते हैं धन्यवाद